आलू के पराठे बनाना आपको झंझट का काम लगता है तो मैं लेकर आई हूँ बहुत ही इजी टिप्स जिससे आपके पराठे फूले फूले भी बनेंगे, सॉफ्ट बनेंगे और फटेंगे भी नहीं। तो चलिए देखते हैं कि इस पराठे को कैसे बनाएँगे। पराठे के लिए आलू हमने उबलने के लिए रख दिया है। अब हम बना लेंगे अदरक और लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट जो पराठों में डालेंगे। तो यहाँ पे हमने पेस्ट रेडी कर लिया है, ये देखिए। चलिए आलू उबल चुका है, उसका छिलका हटाकर हम गरम-गरम आलू को बारीक मैश कर लेंगे। तो इस तरीके से आप चाहे तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं ताकि एक भी गुठलियाँ ना रहे। मैंने हाथों से इसे अच्छे से मसल लिया है। अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले। सबसे पहले एक प्याज हम बारीक कट करके डालेंगे इस तरीके से। उसके बाद से दो हरी मिर्च मैं बारीक कट करके डाल रही हूँ। आधी चम्मच इसमें डाल रही हूँ मैं गरम मसाला, आधी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और इसमें वन फोर टेबल स्पून अजवाइन डाल रही हूँ और अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट मैं एक चम्मच डाल रही हूँ। आपको जितना तीखा पसंद है डालें। टेस्ट के हिसाब से नमक डालकर मैं यहाँ पे बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल रही हूँ। सारी चीज़ों को हम अच्छा से मिक्स कर देंगे। आप यहाँ पे चाहे तो एक चम्मच सरसों का तेल और आधी चम्मच चाट मसाला भी डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इससे। मसालों को अच्छा से हमने मिक्स कर लिया है। अब चलिए आटा को गूँथ लेते हैं। दो कप हमने आटा लिया है। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका सॉफ्ट हम डो बनाएँगे। रोटी से थोड़ा हम टाइट इसका डो बनाएँगे आटे का। तो ये देखिए इस तरीके से हमने अच्छा से मसल कर आटे को लगा लिया है। अब यहाँ पे एक चम्मच घी या यहाँ पे तेल हम लेकर आटों में मिक्स कर देंगे इस तरीके से। और एक बार और इसे इस तरीके से हाथों से मसल लेंगे ताकि अच्छा से मिक्स हो जाए घी पूरे आटों में। और इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। चलिए 10 मिनट हो चुका है, पराठे बनाना शुरू करते हैं। तो एक बार और मैं इसे मसल लूँगी और जिस साइज़ का हमें पराठा बनाना है उस साइज़ का हम इसमें से लोई तोड़ेंगे। तो इस साइज़ के हम पराठे बनाएँगे। पहले आटों में, सूखे आटों में डस्ट करेंगे और इस तरीके से हाथों से फैलाते हुए एक कटोरी सा शेप देंगे और इसमें भरेंगे ढेर सारा आलू का मसाला। ये देखिए एक बार इस तरीके से प्रेस कर लूँगी, फिर मैं आलू का मसाला और भरूंगी। ये देखिए तो ढेर सारा इसमें जब हम आलू का मसाला भरेंगे तभी पराठे आलू का अच्छा लगता है। अब इस तरीके से हम पैक करके थोड़ा सा ऊपर का जो भाग है उसे हटा लेंगे और ये देखिए तैयार हो चुका है बॉल। अब फिर एक बार डस्ट करेंगे और इसे चकले पे रखकर हाथों से पहले इस तरीके से हम जितना फैल सकता है फैला लेंगे प्रेस करते हुए। उसके बाद से इस पे हम बेलन से साइडों से इस तरीके से बेलेंगे। इससे क्या होगा, पराठा बिल्कुल भी आपका नहीं फटेगा। ये देखिए बिल्कुल भी नहीं फटा है, पराठा बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब चलिए तवा हमने गरम कर लिया है, पराठे को डाल देते हैं तवे के ऊपर। ये देखिए एक मिनट हम इसे पका लेंगे एक साइड में, फिर पलट देंगे।
दूसरे साइड भी एक से डेढ़ मिनट हमने पका लिया है और हमने चेक कर लिया है इसे। अब लगाएंगे इसे ऊपर घी, तेल, बटर, कुछ भी जो आप पसंद करते हैं। चारों तरफ लगाने के बाद इसे हम पलट लेंगे। तो घी हमने अच्छा से लगा लिया है, पलट दिया है। अब दूसरे साइड भी हम अच्छा से घी लगाएंगे और इसे हम प्रेस नहीं करेंगे, अपने आप पराठे फूलेंगे। ये देखिए फूलना शुरू हो गया है। क्या बात है, चारों तरफ से पराठे बहुत ही अच्छे से फूल चुके हैं। मैं इसे घुमाते हुए चारों तरफ से इक्वल सेक लूँगी। उसके बाद इसी तरीके से हमें पलटते हुए दोनों तरफ से हमें तुरंत आपको सर्व करना है तो थोड़ा सा करारे पराठे सेकें और थोड़ा देर में करना है तो थोड़ा सॉफ्ट ही निकालें। तो ये देखिए हमने पलट कर दोनों साइड हमने इस तरीके से प्रेस करते हुए सेक लेना है इस तरीके से। ये देखिए बहुत ही अच्छा पराठा बनकर रेडी हो चुका है। इसी तरीके से हम सारे पराठे को बनाकर रेडी कर लेंगे। तो है ना बहुत ही आसान इसे बनाना। तो सर्दियों में आप इसे ज़रूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि रेसिपी कैसी लगी। आप इस पराठे को दही, अचार, चटनी किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। तो आप भी बनाइए और कमेंट बॉक्स में बताइए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.